सब्सक्राइब करिए टूडे स्पोर्टिप्स चैनल को और बेल आइकन को दपाईए लेटस्ट बिजनस और टेक्नलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आपको थोड़ी बहुत चूट बढ़ती होने के लिए जो प्रिशिक्षन यानि की ट्रेनिंग दी जाती है वो ट्रेनिंग इसमें भी दी जाती है इसके अंदर दोस्तो अगर आप सेना वगेरा के अंदर बारतिय सेना के अंदर आप जोइन करना चाहते हैं तो आपको थोड़ी बहुत चूट वगेरा भी इसके अंदर मिलती है इसके माध्यम से दोस्तों शातरों के अंदर देश बक्ती की भावना भी लाई जाती है और शातरों को के अंदर करता हुए परतिबदता समारपन अनुसाष्टन नितिक मुल्यों के विकास की भी आप उनका भी अंदर डाला जाता है ये चीज़े भी उनके अंदर आ जाती है इसके लावा दोस्तों समाजिक सेवा, अनुसाशन, एडवंचियर जो ट्रेनिंग होती है उस पर भी काफी ज़ादा ध्यान दिया जाता है NCC एक संस्ता है जिसके माध्यम से कोलेज और जो विशव विदाले होते हैं तो उनके जो चातर पड़ रहे होते हैं उनको ट्रेनिंग के माध्यम से जीवन को अनुसाशन में रखना सिखाया जाता है और इसके साथ साथ अपनी जिम्मेदारी दिखाई जाती है और जिम्मेदार नागरिक बनाया जाता है इसके लावा दोस्तों उन्हें जो सेना के अंदर ट्रेनिंग वगरा दी जाती है वैसी ट्रेनिंग इसमें भी जवानों के इसाब से दी जाती है इसके लावा दोस्तों बताना चाहूँगा कि राष्ट्य केड़ेट कोर अधिनियम जो है 1948 के अंतरगत राष्ट्य केड़ेट कोर की स्थापना हुई अप्रेल 1948 में पारित 16 जुलाई 1948 में इसे स्थापित किया गया इसके लावा दोस्तों बतान चाओंगा एंसिसी का आधर्षवा के एकता और अनुशाशन होता है इसके लावा इसका चिन है जो एंसिसी अक्षरों से युक्त स्वर्ण कित एंसिसी क्रेस्ट है जिस पर साथ प्रस्ट भूम्मी में लाल निला हलका निला रंग होता है इसके लवा दोस्तों NCC Crust में कमल का फूल 17 राज्य निदर्शल्यों का प्रम्ट है इसके लवा दोस्तों राश्ट्री स्थर NCC लक्षयमंत्राले के अधीन है राश्ट्री के लिए वित निदियों की विवस्ता के अंदर वै राज्य सरकारों दुवारा किया जाता है अब इसके बात कर लेते हैं कि इसके certificate क्योंकों से होते हैं अब NCC के अंदर certificate दोस्तो तीन पका के होते हैं A, B और C अब इसके अंदर A certificate जो होता है पंद्रा वर्ष से कम उमरोंक चात्रों के लिए होता है और B certificate प्राप्त करने के लिए दो साल का बाद आप यानि कि 17 वर्ष है तो उसके लिए होता है इसके लावा दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो C है उसके लिए आपको थोड़ा और C जो certificate है वो 2 वर्ष के बाद यानि कि 19 तक आप प्राप्त कर सकते हैं इसके आदर बताना चाहूँगा कि जो इसके certificate का आपको लाव क्या-क्या हो सकता है A certificate के जो भी चातर होते हैं वो बड़ा प्राप्त नहीं कर सकते हैं और अधिक से अधिक CSM यानि कि Company Sergeant Measure तक जा सकते हैं जबकि B certificate के J.U.O. और C certificate से आप CSUO Company Senior Under Officer का प्राप्त भी प्राप्त कर सकते हैं NCC से सी certificate प्राप्त चातरों को शेना अर्द सेनिक बलोंप के अतिरिक्त विबिन सरकारी नोकरियों को करने में भी सायता प्राप्त होती है इसके लावा दोस्तों बताना चाओं कि इसके अंदर आपको क्या कि क्या-क्या सिखाया जाता है प्रते एक दिन 40 मिनट की निर्दारित किये गई है इसके अंदर प्रशिक्षन के अंतर चातरों को ड्रिल बढ़ाया जाता है जिन में अनिक परकार के सारीक अभ्यास से आपको गुजरना होता है अतरिक्त उन्हें फिल्ड क्रॉस्ट, क्रॉफ्ट जैसे समाज सेवा, मेन मनेजमेंट, मैप, रिडिंग, राइफल खोलना, जोडना, कलपुर्जे के बारे में विस्तार से भी बताया जाता है और इसे ड्रिल कराकर उन्हें नेतरतव या गुण उत्पन भी उनमें किये जाते हैं अब आप NCC जोइन कैसे कर सकते हैं उसके बारे में जान लेते हैं NCC कैसी सेटिविट दारेक अभ्यार्थी जो सेनिक में बरती होना चाते हैं उनको लिखित परिक्षा भाग पहले में देने में छूट होती है और योगता करम सुची में उन्हें सबसे उपर रखा जाता है लेकिन सेनिक कलरक SKT TAC NA के लिखित परिक्षा के भाग फर्स्ट में छूट तो नहीं मिलेगी लेकिन संपूर्ण योगता करम सुची में स्तान बाने के लिए उन्हें लिक्षित परिक्षा में कुल पराप्त अंक का तस परसीसत अंक बोनस के इसाब से भी दिये जाएंगे जहां तक NCC के A और B सेटिविक्ट वाले ब्यारती का सम्मन्न है उमीदवानों की योगता ठीक है जो भी होती है सुची में समगर सुधार के लिए प्राप्त होने का बोनस अंक भी इस परकार के होते हैं तो जान लेते हैं कि इस परकार से आपको अंक वगर्या दिये जाते हैं अब जान लेते हैं कि अगर आप नाविक में जाना चाते हैं यानि कि नेवी के अंदर जाना चाते हैं तो आपको कैसे कैसे आपको अंक मिलेंगे अगर आपके पास A certificate है तो आपको दो अंक और B certificate है तो आपको 4 अंक और C certificate है तो 6 अंक मिलेंगे A certificate भाग first और second के अंदर तीन अंक मिलते हैं और A certificate के वल भाग first के अंदर आपको दो अंक मिलते हैं इसके लावा दोस्तों आप बताना चाहूँगा कि तर्ट रक्षकाग बनना चाहते हैं इसके लाव दोस्तों बताना चाहूँगा कि NCC जो होती है वो आपको काफी तरह से गरूमर्ट जोब के अंदर फाइदा देती है और आप जब भी सनात तक उपाधी और C certificate दारेक NCC चाहतर के डिटों के लिए भी आरक्षित है तो इस तरह से किया है कि काफी जाद आपको फाइदा मिलने वाला है और NCC कैसे जोइन कर सकते हैं कैसे आप आगे बढ़ सकते हैं तो उमीद है आपको पूरी जानकरी समझ में आगे होगा अगर कुछ भी आपका सुबाल जवाब है तो नीचे कमेंट करके मुझसे आप जरूर पोस्ट लकते हैं मैं आपको रिपलाई देने की पूरी कोशिश करूँगा उमीद है आपको वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक करें शेयर करें होसके तो चानल सब्सक्राइब बना ना बोलें क्योंकि मैं आपके सामने इसी वीडियो लेकर आता रहे तो हम तब तक के लिए दोस्तों जैहिंद वंदे मातरम